Namste Dosto The yellow kitchen में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हमारे YELLOW KITCHEN में बनने वाला है dahi vada. Dahi vada सबको बहुत ही पसंद आता है, और छोटे हो या बड़े, सब बड़े ही चाव से खाते हैं दोस्तों। तो आपको अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन दबाना न भूलें, और चैनल पे अगर पहली बार आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मेरे नए-नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ मैं 1 कप moong की दाल ली हूँ, बिना छिलके वाली जो पीली moong की दाल आती है वो मैंने 1 कप ले लिया है। और उसमें अब मैं 1/3 कप, आधे कप से थोड़ा सा कम बिना छिलके वाली उड़द की दाल मिला दूँगी। और ये मिलाने के बाद अब हम इसे जो है 2 से 3 पानी अच्छी तरह से रगड़ रगड़ के धो लेंगे। तो लीजिए मैं धोने के लिए ले जा रही हूँ। तो हमारा धोकर हो गया है। अब मैं उसमें भरकर पानी रख दूँगी 5 से 6 घंटे के लिए सोख होने के लिए। इसे हम ढक करके अब 5 से 6 घंटे के लिए रख देंगे। 5 से 6 घंटे बाद हम देखेंगे हमारी moong और उड़द की दाल जो है बहुत ही अच्छी तरह से फूल गया है। नाखून से दबाने पर ये टूट जा रहा है, यानी बहुत ही अच्छी तरह से सोख हुआ है। अब मैं इसे मिक्सर जार में डालूंगी। मिक्सर जार में डालने के बाद इसका हमें एकदम बारीक पेस्ट तैयार करना है। तो लीजिए मैं उड़द और moong को मिक्सर जार में डाल दी हूँ। अब ढक्कन लगाकर हमें इसे पीस लेना है। तो चलिए पीस लेते हैं। तो यहाँ पे moong और उड़द की दाल जो है पीस करके रेडी हो गई है। कोशिश करिए पानी न डालकर बिना पानी के ही पीसें, और अगर पीसा नहीं जा रहा हो तो थोड़ा बहुत एक आध चम्मच पानी आप इसमें डाल सकते हैं। मैंने फेंटने के लिए हैंड विस्कर का यूज़ किया है। आपके पास इलेक्ट्रिक वाला हो तो उसे भी आप फेंट सकते हैं। तो लीजिए यहाँ फेंटना मैंने शुरू कर दिया। इसे एक ही डायरेक्शन में कंटिन्यूअस एकदम फूलने तक, इसमें जब तक एयर ना आ जाए, हल्का ना हो जाए, तब तक हमें इसे फेंटना है। और फेंटते समय डायरेक्शन चेंज न करें, एक ही डायरेक्शन में फेंटिए। मैं टेस्ट करके दिखाती हूँ। पानी में एक थोड़ा सा बूंद हम डालेंगे तो तुरंत वो पानी के ऊपर तैरने लगता है। इसका मतलब पेस्ट हमारा एकदम हल्का हो गया, उसमें हवा भर चुकी है पेस्ट में, यानी हमारा वड़ा जो बहुत ही फ्लफी बनेगा। और दूसरा ट्रिक मैं बता रही हूँ टेस्ट करने का कि हाथ में थोड़ा सा पानी लगाइए, टच करिए, उंगली एकदम क्लीन आती है। इसका मतलब हमारा जो है पेस्ट एकदम अच्छी तरह से फूल चुका है। अब मैं इसमें एक बारीक कटी हुई मिर्ची डाल दूँगी और उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ कड़ी पत्ता डाल दूँगी। इसे भी हम फेंट लेंगे। दोस्तों अगर आप आ, dahi vada का उड़द या moong भिगाना भूल गए हैं तो इंस्टेंट वड़ा कैसे, dahi vada कैसे बना सकते हैं, इसका मैं शॉर्ट्स बनाकर अपने चैनल पे डाली हूँ, वहाँ जा कर के आप उसे भी चेक कर सकते हैं और फटाफट आप dahi vada बना सकते हैं। तो गैस पर मैंने तेल चढ़ा दिया है, तेल भी हमारा गर्म हो गया है। उसमें अब मैं हाथों से जैसे फुलौरी तलते हैं उसी तरह से मैं इसमें डालूँगी और इसे हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक इसे तल लूँगी। दोस्तों ये प्रोसीजर करते समय आंच को एकदम धीमी रखिए, तेज़ आंच पे बिल्कुल नहीं करना, नहीं तो ऊपर से जो वड़े की कवरिंग है जो वो एकदम जल जाएगा और अंदर जो है कच्चापन रह जाएगा। तो इसे इस तरह से चलाते हुए हमें धीमी आंच पे एकदम मीडियम फ्लेम पे हमें इसे पका लेना है। तो लीजिए हमारा वड़ा जो है तल करके रेडी हो गया है, सुनहरा सा दिखने लगा है, यानी गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसे तेल में से बाहर निकाल लेंगे। इसी तरह से हमें सारे वड़े को तल करके रेडी कर लेना है। तो लीजिए हमारा वड़ा जो है तल करके रेडी हो गया है और बहुत ही अच्छा बना हुआ है दोस्तों, बहुत ही अच्छा तला है। तो मैं आपको तोड़ करके एक वड़ा दिखाती हूँ। देखिए अंदर से बहुत ही एकदम स्पंजी बना हुआ है, एकदम सॉफ्ट वड़ा हमारा तैयार हुआ है। देखिए प्रेस करने पे कैसे रबड़ जैसा स्पंज जैसा हो रहा है, यानी कि वड़ा हमारा एकदम परफेक्ट बना हुआ है। अब हम इसे गुनगुने पानी में डिप करेंगे। उंगली जाने जैसा पानी गर्म हो ऐसा पानी लेना है, हमें ठंडा पानी बिल्कुल नहीं लेना है। अब सारे वड़े को आप इसमें डाल देंगे। आप चाहे तो इस पानी में एक चम्मच दही डाल करके छाछ जैसा भी बना करके इसे इसमें वड़े को डिप कर सकते हैं, इससे और टेस्ट बढ़ जाता है। लेकिन यहाँ पे मैंने प्लेन गुनगुना पानी लिया है दोस्तों। आपको अगर इच्छा हो तो उस जैसे जैसा मैंने बताया उस तरह से भी आप इसे भिगा सकते हैं। वड़ा सारा पानी पे तैर रहा था, उसके ऊपर मैंने एक भारी सा ढक्कन रख दिया तो वड़ा पूरी तरह से पानी में डीप हो गया है। पाँच से छः मिनट बाद हम ढक्कन को उठाएंगे तो देखेंगे वड़ा हमारा जो है पानी पूरी तरह से सोख लिया है और स्पंजी बन गया है। अब हमें हाथों से जो है हल्के हाथों से वड़े में से जो एक्स्ट्रा पानी है उसे हमें निकाल देना है। तो लीजिए अब मैं निचोड़ निचोड़ कर सभी वड़े को हाथों से निचोड़ूंगी और निकाल लूँगी। अब तोड़कर मैं आपको दिखाती हूँ, इससे वड़ा और भी अच्छा और भी फ्लफी बन गया है। बहुत ही स्पंजी वड़ा हमारा तैयार हुआ है। अब dahi vada का कैसे प्लेटिंग की जाती है वो मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ मैं एक एक वड़े को लूँगी, उसे बीच में से तोड़ करके प्लेट में ऐसे रख दूंगी, या तो आप ऐसा भी कर सकते हैं सारे वड़े को दही में पहले से डिप करके रखो, लेकिन मैं यहाँ पे वड़े को प्लेट में रख करके ऊपर से दही डालूंगी, क्योंकि पूरा डिप करके रखूँगी तो वो मुझे नहीं पसंद है। तो मैं सर्व करते समय ही इस तरह से वड़े को जो है तोड़ कर रखूँगी और ऊपर से दही को देखो मैंने डाल लिया है। दही में को मैंने थोड़ा सा चीनी डालकर पहले से फेंट लिया था दोस्तों। अब मैं इसके ऊपर काला नमक और जीरा पाउडर छिड़क दूंगी। उसके बाद मैंने यहाँ पे हरी चटनी तैयार की है धनिया पुदीने का, इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वो भी मैं इसके ऊपर डाल दूँगी। उसके बाद मैंने यहाँ पे इमली और गुड़ की खट्टी मीठी चटनी, एकदम चटपटी चटनी मैंने तैयार किया है, इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ जाकर अब देख लीजिएगा। तो दोस्तों इस तरह से हमारा चटपटा मज़ेदार dahi vada बनकर रेडी हो गया है। और उसके ऊपर मैं कुछ अनार के दाने डाल दूंगी। अगर आपके पास अनार के दाने नहीं हैं तो आप इस पर बीट रूट के ग्रेट की हुई बीट रूट भी डाल सकते हैं, या फिर इसके ऊपर आप धनिया से भी गार्निश कर सकते हैं। दोस्तों बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो लीजिए यहाँ मेरा dahi vada बन कर के रेडी हो गया है। देखते ही मुंह में पानी आ गया है।
आप इसे देखेंगे और तुरंत बनाएंगे और इस बार होली में इस तरह से dahi vada बनाकर आप मेहमानों को खुश कर सकते हैं। और मैंने टेस्ट किया, वड़ा, dahi vada हमारा बहुत ही अच्छा बना हुआ है। तो दोस्तों आप भी इस होली के मौके पर dahi vada बनाइए, खाइए, खिलाइए और मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना और बगल का बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिए, क्योंकि आगे की रेसिपी आप तक पहुंचे इसका भी तो ध्यान रखना है हमें।